CBSE Worldz में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम class 10 Geography का फिफ्थ चैप्टर, जिसका नाम है Minerals and Energy Resources, उसका Map Work देखेंगे। तो सबसे पहले हम सिलेबस जान लेते हैं कि हमारा सिलेबस में कौन-कौन से मैप हमें तैयार करने हैं। तो ये है लेटेस्ट सिलेबस। Chapter 5 की बात करें Minerals and Energy Resources, तो इसमें हमको सिर्फ power plants पढ़ने हैं। इससे पहले जो सिलेबस में था उसमें और भी चीज़ें थी, जैसे कोल माइंस हो गया, ऑयल फील्ड हो गया, आयरन ओर वगैरह हो गया, तो वो सब अब लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग रिमूव कर दिए गए हैं। अब उनको आपको नहीं पढ़ना है। तो इस चैप्टर में सिर्फ आपको power plants तैयार करने हैं। और कौन से पावर प्लांट, एक तो थर्मल और दूसरा न्यूक्लियर। तो आप कहीं से भी वीडियो देखो, चाहे मेरी या किसी और जगह से भी, तो इस बात का ध्यान रखना, आप बहुत ज़्यादा पुरानी मैप की वीडियोस ना देखना, क्योंकि पहले के सिलेबस में बहुत ज़्यादा चीज़ें थी, अब वो चीज़ हट चुकी हैं, तो उसे देखने का, उसे तैयार करने का कोई मतलब नहीं है। ठीक है, जहाँ से भी देखो नई वीडियोस मैप वाली देखना, यानी जब सिलेबस चेंज हुआ है, रिवाइज सिलेबस जब आया है, उसके बाद की वीडियो आप देख सकते हो। तो थर्मल में हमको एक तो Namrup है, दूसरा Ramagundam है, तीसरा Singrauli है। ये तीन Thermal Power Plant तैयार करने हैं। न्यूक्लियर की बात करें तो Naraura, Kakrapara, Tarapur, Kalpakkam, ठीक है, ये चार हो गए। और यहां से क्वेश्चन आएगा कैसे, लोकेटिंग एंड लेबलिंग ओनली। इसका मतलब ये है कि आपको नाम दे देगा, मान लो ए बी सी डी करके मैप देगा, उसमें से बी वाला क्वेश्चन आपका Namrup दिया हुआ है और आपसे पूछा है इसको प्लॉट करो, तो जहां पर भी ये Namrup है वहां पर ऐसे आपको लगाना है सिंबल, ऐसे पॉइंट बनाना है और उसके बाद एक लाइन खींचना है। उस लाइन पे आप लिखोगे, जैसे बी वाला क्वेश्चन है, बी वाला पार्ट में पूछा है, तो बी डॉट Namrup, इस तरह से आपको लिख देना है। ठीक है, इसी को कहते हैं लोकेट करना कि वो कहाँ है, और लेबल करना है, उसका नाम वगैरह लिख देना है। ठीक है, अब चलिए हम मैप अपना प्लॉट करते हैं। तो पहले हम Thermal Power Plant को देखते हैं। पहला Thermal Power Plant है Namrup, जो कि आसाम के अंदर है। तो पहले हम देखें आसाम स्टेट कहाँ है। ये है आपका आसाम स्टेट। ठीक है, आपको स्टेट पता होने चाहिए कि कौन सा स्टेट कहाँ है, वरना मैप प्लॉट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो ये आपका असम है। असम में Namrup कहाँ पर है? बिल्कुल राइट साइड कॉर्नर में यहाँ पर आपको ऐसे लगा देना है और ऐसे लाइन खींच के इस साइड या उस साइड, किधर साइड भी जहाँ साफ साफ दिख जाए वहां आपको ऐसे लिखना है। ए वाला ऑप्शन, ए वाला पार्ट है तो ए और आगे नाम लिख देना है Namrup. ठीक है, अब इसे याद रखने के लिए मैंने ट्रिक भी बनाई है, अगर आपको यूजफुल लगे तो आप इसे याद कर लेना। तो Namrup का स्टार्टिंग का तीन अल्फ़ाबेट लेते हैं हम एन ए एम यानी नाम, और असम का लास्ट का तीन अल्फ़ाबेट लेते हैं एस ए एम।
सैम। तो नाम क्या है, अगर कोई पूछे कि नाम क्या है तो नाम है सैम, ठीक है। ऐसे भी याद रख सकते हो, जैसे कहते हैं नाम वाम, तो नाम साम, ऐसे याद रख लेना, ठीक है। तो नाम क्या है? सैम, नाम साम। बी वाला देखते हैं, Singrauli प्लॉट करना है, ये कहां पर है? मध्य प्रदेश में। तो पहले हम देखेंगे कि मध्य प्रदेश कहाँ है। ये वाला जो स्टेट है ये आपका मध्य प्रदेश है। अब इसी में हमको Singrauli ढूंढना है। तो ये मध्य प्रदेश के बिल्कुल राइट साइड कॉर्नर में बॉर्डर के पास आपका Singrauli है, ठीक है। ऐसे लाइन खींचना है यहाँ पर भी, और बी वाला पार्ट है तो बी ऐसे लिखना है, आगे आप नाम लिख देना, मैं यहाँ सिर्फ क्वेश्चन का पार्ट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। बी और आगे आपको नाम लिखना है Singrauli. अब इसे याद रखने की क्या ट्रिक है, Singrauli का स्टार्टिंग का फोर अल्फाबेट लेते हैं, एस I N G यानी सिंग। अब सॉन्ग को क्या करता है आदमी, सिंग करता है। तो जब सॉन्ग को सिंग करेगा यानी गाना गाएगा तो रिकॉर्ड करेगा, तो रिकॉर्ड किस फाइल में होता है? In general M P three file में। तो मध्य प्रदेश को हम शॉर्ट में क्या लिखते हैं? एमपी लिखते हैं। तो पहले हम यहाँ लिख लेते हैं सिंग, यानी गाने को सिंग किया जा रहा है, और मध्य प्रदेश को शॉर्ट में क्या लिखते हैं? एमपी। इसी के आगे आपको थ्री लगा देना है, यानी सॉन्ग को सिंग करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे तो वो फाइल कौन सी बनेगी? एमपी थ्री फाइल बनेगी। एमपी यानी मध्य प्रदेश। सी वाला पार्ट इसमें देखते हैं, Ramagundam, ये कहां पर है? तेलंगाना के अंदर है। पहले प्लॉट करते हैं। तो ये हमारा स्टेट है तेलंगाना, ठीक है, स्टेट हम ढूंढ लिए। अब हम Thermal Power Plant देखते हैं कि कहां पर है Ramagundam. तो ये थोड़ा तेलंगाना के नॉर्थ साइड में और राइट साइड थोड़ा यहां पर ऐसे लगा देना, ठीक है। बहुत बिल्कुल नाप के नहीं लगाना कि हाँ सेंटीमीटर मिलीमीटर देख रहे हो, एक आइडिया सा होना चाहिए कि अब ये नहीं कि तेलंगाना में यहाँ लगा दिए। तो ऐसे आपको फिर यहाँ पर भी लाइन खींचना है और सी और आगे आपको Ramagundam पूरा लिख देना है, ठीक है। इसे याद करने की क्या ट्रिक है, तो यहाँ पर बीच में जी यू एन आपको दिख रहा होगा, इसको हमने निकाल लिया और तेलंगाना का लास्ट का फोर अल्फाबेट ले लिया जी ए एन ए, यानी गाना हो गया, और ये क्या है? गुन, ठीक है। तो गाने को आदमी क्या करता है? गाना गुनगुनाता है। तो यहां से आप याद रख सकते हो कि गाने को क्या किया जाता है? गुनगुनाया जाता है, यानी गुन कहां पर आएगा? Ramagundam. और गाना किस स्टेट के लास्ट में आता है? तेलंगाना, ठीक है। कई बार आप रिवाइज करोगे तो ये चीज याद हो जाएगी। तो Thermal Power Plant तो हमारा हो गया। अब Neuclear Power Plant देखते हैं, ठीक है। इसके लिए मैं अलग कलर यूज कर ले रहा हूं, आपको जरूरी नहीं कि अलग अलग कलर यूज करो। तो पहले हम Naraura देखते हैं, डी वाला पार्ट हमारा, ये कहां पर है? उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश हमारा ये रहा। चलिए उत्तर प्रदेश तो हमने ढूंढ लिया, अब Naraura को ढूंढते हैं। तो यूपी के नॉर्थ वेस्ट साइड में यानी लेफ्ट साइड में जाएंगे, ऊपर की तरफ जाएंगे। मैं इसके लिए अलग सिंबल यूज करता हूं, आपके लिए जरूरी नहीं कि सिंबल अलग यूज करो, वैसे यूज कर लोगे तो ज्यादा बेहतर है। तो यहां मैंने ट्रायंगल यूज कर लिया और ऐसे आपको यहां लाइन खींचना है और ऐसे डी Naraura लिख देना है, ठीक है।
अब इसे कैसे याद रखें, क्या ट्रिक है? तो Naraura का लास्ट का फोर अल्फाबेट हम लेते हैं आर ओ आर ए, ठीक है। तो देखो अगर हम बार बार बोले Naraura Naraura तो रो रहा की आवाज जैसे नहीं निकल रहा है, जैसे कुछ रो रहा जैसे बोला जा रहा हो। और उत्तर प्रदेश का हमने उत्तर ले लिया, उत्तर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? आंसर। अब किसी बंदे को एग्जाम में आंसर नहीं आ रहा, यानी उत्तर नहीं आ रहा है, तो वो क्या कर रहा है? रोने लगा। तो आपसे अगर पूछा जाए कि ये बंदा क्यों रो रहा है, तो आप कहोगे इसे उत्तर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो एक तो ये हो गया रो रहा, क्यों? क्योंकि इसे उत्तर नहीं आ रहा है। दूसरा आप ऐसे भी कह सकते हो, अब रो रहा है तो आप क्या कहोगे कि भाई ना रो। तो इसको अगर हम दो हिस्से में बांटें तो एन ए ये अलग हो जाएगा, तो ऐसे लिख सकते हैं ना रो रहा, यानी ना रो, उत्तर नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, ना रो। तो ये भी हमारा हो गया। ई वाला देखें, Kakrapara ये कहां पर है? गुजरात के अंदर। प्लॉट करते हैं कहां पर है गुजरात, ये है हमारा गुजरात स्टेट। अब गुजरात में ये महाराष्ट्र से थोड़ा ऊपर, यहां कॉर्नर साइड में, नीचे साइड में है बिल्कुल, ठीक है। यहां ऐसे आप लाइन खींच देना और आप यहां ई लिख के आगे नाम Kakrapara, ठीक है। अब इसकी कोई खास ट्रिक तो बन नहीं रही थी, लेकिन बहुत सोचा तो कुछ एक आध निकल आई। इसका आपको के लेना है और गुजरात का जी ले लेना है, तो क्या हो जाएगा के जी। और फिर से आपको इसके दो अल्फ़ाबेट लेना है, के ए, ठीक है, के ए हमने ले लिया, गुजरात का जी यू हमने ले लिया, यानी जी यू. तो क्या हो गया के जी काजू, यानी के जी में वेट करके मुझे काजू चाहिए। वैसे जे होता है काजू में, लेकिन अपना काम चल जाए इसलिए हमने जी यूज कर लिया, ठीक है, काजू के जी। अब एफ वाला देखते हैं, Tarapur ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर। तो ये अपना स्टेट क्या है? महाराष्ट्र का है। इसमें कहाँ पर है? यही Kakrapara के नीचे, लेकिन महाराष्ट्र के रीजन में यहां पर है। इस तरह से हमने बनाया, लाइन खींची और यहां पर एफ Tarapur आगे आपको लिखना है, ठीक है। अब इसके लिए क्या ट्रिक है, तारा हम निकाल लेते हैं। तारे को इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टार। बॉलीवुड स्टार्स कहाँ रहते हैं? मुंबई के अंदर। और मुंबई कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो एक ट्रिक तो ये हो गई कि बॉलीवुड स्टार्स यानी बॉलीवुड के तारे कहाँ रहते हैं? मुंबई के अंदर, और मुंबई है महाराष्ट्र के अंदर, तो Tarapur भी कहाँ होगा? महाराष्ट्र के अंदर। दूसरी ट्रिक ये है कि महाराष्ट्र पुलिस का जो लोगो है उसके अंदर स्टार बना हुआ है, यानी तारा बना हुआ है। मैं लोगो दिखाता हूं आपको। ये है महाराष्ट्र पुलिस का लोगो। इसमें आप देख सकते हो ब्लू कलर से ये जो स्टार बना हुआ है यानी तारा बना हुआ है, तो ये तारा जिसके लोगो में है वो कहाँ की पुलिस है? महाराष्ट्र पुलिस, ठीक है। तो आपने देख लिया, तो Tarapur हमारा महाराष्ट्र में हो गया। फिर अब लास्ट वाला देखते हैं, जी वाला, Kalpakkam, ये कहां पर है? तमिलनाडु के अंदर।
तमिलनाडु हमारा ये रहा बिल्कुल साउथ साइड में, और ये भी कहां पर है? तमिलनाडु के नॉर्थ ईस्ट साइड में, ठीक है, नॉर्थ में ऊपर की तरफ और राइट साइड में, ठीक है। यहां पर जी लिख के आगे Kalpakkam आपको लिख देना है, ठीक है। अब इसे याद करने की क्या ट्रिक है, इसे हम कई हिस्सों में स्प्लिट करेंगे, तोड़ेंगे कई हिस्सों में। एक तो के ए एल हमने निकाल लिया, मैं यहां लिखता जाता हूं के ए एल कल हो गया, फिर एम को छोड़ के आगे वाला सब ले लेना है पी ए डबल के ए, ठीक है, पी ए डबल के ए, ठीक है। कल पक्का और तमिलनाडु में यहां एम आई एल से हम स्टार्ट करेंगे, नाडु का एन ए लिखेंगे, ठीक है, M I L N A मिलना, कल पक्का मिलना, ठीक है। कोई पूछे कब मिलना है तो कल पक्का मिलना है। अब ये बात बिल्कुल आपको याद रखनी है कि कब मिलना है, कल पक्का मिलना है, यानी बिल्कुल श्योर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि कल ही मिलना है, तो कल पक्का मिलना है। अब एक चीज पे और आप गौर करो तो देखो सारे ही ऊपर साइड में हैं, जितने भी पावर प्लांट हैं नॉर्थ साइड में है। Naraura को देख लो, मध्य प्रदेश में भी देख लो, Namrup को देखो, तेलंगाना वाला देख लो, और ये तमिलनाडु में बस ये ई वाला यानी Kakrapara को छोड़ो तो बाकी सब थोड़ा ऊपर साइड में है, ठीक है। तो ये ट्रिक तो हो गई। अब थोड़ा ये भी देख लेते हैं कि एग्जाम में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आया हुआ है, कौन सा टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। तो अगर Thermal Power Plant की बात करें तो पिछले पाँच सालों में यहाँ से क्वेश्चन नहीं आया है, इसलिए इसको आपको बाद में तैयार करना है, यानी पहले आप Neuclear Power Plant तैयार कर लेना, जब तैयार हो जाए तब थर्मल की तरफ बढ़ना। ऐसा नहीं कि तैयार नहीं करना है, सिलेबस में है तो तैयार करना ही है। और इस बार हो सकता है आ जाए, क्योंकि बहुत सारे टॉपिक इसमें से इस चैप्टर से रिमूव हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है आने की। और तीन तो है तैयार कर लेना, लेकिन बाद में, क्योंकि पाँच साल में नहीं पूछा है तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये। तो Neuclear Power Plant कब कब कहाँ से क्या क्या पूछा है। Kalpakkam की बात करें तो ये 2019 के अंदर और 2020 के सैंपल पेपर में पूछा गया है। Tarapur की बात करें 2019 के अंदर और 2020 में पूछा गया है। अच्छा, थोड़ा रिवाइज भी करते जाओ। कल पक्का मिलना, मिलना क्या है? तमिलनाडु। Tarapur, तारा यानी स्टार, बॉलीवुड स्टार कहाँ रहते हैं? मुंबई में, और मुंबई महाराष्ट्र में है। Naraura की बात करें, ना रो रो रहा है, क्यों रो रहा है? क्योंकि उसको उत्तर नहीं आ रहा, यानी उत्तर प्रदेश हो गया। 2019, 2017, 2020 और इस बार के 2021 के सैंपल पेपर में भी दिया हुआ है ये। काइगा ये 2019 में आया जरूर था, लेकिन इस बार सिलेबस में नहीं है तो तैयार नहीं करना है। Kakrapara की बात करें 2020 के अंदर आया हुआ है। इसकी ट्रिक क्या थी? के और के ए, ठीक है, के जी के ए जी यू। चलिए क्वेश्चन देखते हैं सैंपल पेपर में जो पूछा गया है। पहले आप देख सकते हो ये मैंने प्लॉट किया हुआ है, इस तरह से आप प्लॉट कर सकते हो, थोड़ा क्लियर दिखेगा, थोड़ा दूर से अगर आप दिखाओगे, क्योंकि मैप पे बिल्कुल उसी पे चढ़ा के लिख दोगे तो उतना साफ नहीं दिखेगा, इसीलिए देखो मैंने थोड़ा बाहर रखा है मैप से जो लिखा हुआ है। तो इसका चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले लो।
ओके, तो आगे बढ़ते हैं। तो ये इस बार का 2021 का सैम्पल पेपर है। इसमें क्वेश्चन हम देखते हैं, सेकंड वाले पार्ट में आएंगे तो A B C D E पांच क्वेश्चन है और आपको क्या करना है, locate and label any three, किसी तीन को आपको करना है, ठीक है, विथ सूटेबल सिंबल्स। तो देखो यहाँ सिंबल्स का यूज आ गया, सिंबल आपको यूज रख करना है, ठीक है। कैसे यूज करना है अभी मैं दिखाता हूं। तो ये बी वाला हम देख लेते हैं, यही हमारा आज के टॉपिक में है, Thermal Power Plant ही हमने आज पढ़ा है। तो Namrup देखते हैं कहां पर है, नाम क्या है, सैम, सैम यानी आसाम, आसाम में कहां पर, ये रहा आपका Namrup, ठीक है। तो मैंने इसको सर्कल से बनाया और आपको क्या लिखना है, ऐसे लाइन खींचना है और बी Namrup, ठीक है, इस तरह से लिख देना है। अब आगे आपको Thermal Power Plant पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। अब मैप में यहीं पर कॉर्नर में आपको क्या करना है, सर्किल ऐसे बनाना है और आगे आपको लिखना है कि ये सर्किल क्या डिनोट करता है, तो ऐसे लिख देना थर्मल प्लांट, ठीक है। इसी तरह हर किसी का अलग अलग सिंबल आपको यूज करना है। डैम के लिए आपने मान लो स्क्वायर ऐसे यूज कर लिया और आपको लिख देना है कि डैम। अब जहां पर भी डैम होगा तो वहां स्क्वायर से आपको ये सिंबल दिखाना है, ठीक है, ऐसे लाइन खींच के। फिर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क है, इसके लिए अलग सिंबल यूज कर सकते हो, जैसे आपने ट्रायंगल यूज कर लिया, एक जगह पर उल्टा ट्रायंगल यूज कर लेना ऐसे। वैसे आपको तीन ही यूज करना पड़ेगा तो तीन सिंबल तो आपको आसानी से मिल जाएगा, सर्किल, स्क्वायर और ट्रायंगल, तो इतने में ही काम हो जाएगा। ओके, तो ये पूरा हो गया। अब चाहो तो आप अपने से भी कोई ट्रिक बना सकते हो, अगर कोई और अच्छी ट्रिक आपके सामने माइंड में हो तो आप उसे खुद अपने यूज़ कर सकते हो, और चाहो तो आप शेयर भी कर देना, कमेंट सेक्शन में वो ट्रिक बता देना ताकि और किसी का भी भला हो जाए। तो आज का ये सेशन हमारा यहीं पर एंड होता है। अब मैंने और भी वीडियोस मैप की बनाई है, वो कहाँ से देखना है, उसके लिए आपको यूट्यूब पे चैनल का नाम सर्च करना है, CBSE Worldz, D के आगे Z लगाना है और ये लोगो है, आप इस लोगो से पहचान सकते हो, इस पर क्लिक कर देना, या चाहे ये जो लिखा हुआ है चैनल का नाम यहाँ पे क्लिक कर देना। क्लिक करोगे तो ऐसे कुछ ओपन होगा, होम वीडियो प्लेलिस्ट, तो प्लेलिस्ट पे आपको क्लिक करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ CBSE class 10 दिखा हुआ मिलेगा। इसके अंदर बहुत सारी प्लेलिस्ट है, आपको ऊपर तो तीन या चार ही दिखेंगी, लेकिन यहाँ देख सकते हो नीचे एक एरो बनी हुई है, इस पर क्लिक करोगे तो सारी जो CBSE class 10 की प्लेलिस्ट है वो ओपन हो जाएगी। तो वहां से मैप वाली प्लेलिस्ट आप देख सकते हो, ओपन करके वहां और भी वीडियोस है उसे देख सकते हो, या और भी किसी सब्जेक्ट का आपको देखना है तो वो सारी प्लेलिस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी। और मैप की प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, यानी वीडियो के नीचे यहाँ पर कॉर्नर में एक ट्रायंगल सा बना होगा, उस पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा, वहां पर भी मैं लिंक दे दूंगा, ब्लू कलर से जो होगा उस पर क्लिक करोगे तो ओपन हो जाएगा। ओके, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। बहुत सारे लोग हैं जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, यानी 12% ऐसे लोग हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया है और वीडियो देखते हैं, और 88% ऐसे लोग हैं जो वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो उनसे रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में एक बेल का आइकन बना होगा, उस पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। मेरा फेसबुक पेज है, उसे भी आप लाइक कर लीजिए और टेलीग्राम ग्रुप है उसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए, उसका सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले चैप्टर की मैप देखेंगे। Okay, thank you.